गीता जेंती समारों का मंगलवार को अंतिम दिन था इस संबंध भी यम्ना नगर जीला प्रशाशन द्वारा काफी बहतरीन इंतजाम किये गए थे मगर कहीं न कहीं प्रचार प्रसार की कमी से गीता जेंती समारों में आम लोग नदारत रहे और दर्शकों के लिए बिछाई गई कुर्सिया खाली नजर आई कि जीना प्रशाशन द्वारा बहुत अच्छा इंतिजार किया गया था मगर यह दुरुभागी की बात है कि कही न कहीं प्रचाय प्रसार करने में प्रशाशन चूप गया जिसका यह नतीजा रहा कि शहर वासी इतना बहतरीन कारिकरम देखने से परचित रहे गए समाजिक कारेकरता शेशी ने यह भी बताया कि गीता जैंति समारों में विभिन विभागों द्वारा ने रहोजगार शुरू करने के स्टॉल भी लगाए गए थे आयोश विभाग द्वारा इम्मीनिटी बढ़ाने के लिए लोगों को नायाग टिप्स भी दिये गए मगर इस आयोश में जो भी खर्च आया उसका सदुप्योग तब माना जाता जब ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग यहाँ पहुंचते और इन सब का लाब उठाते ऐसे में उन्होंने पशाशन को भविश्य में ध्यान रखने की नसिहती है प्रान जाए पर वच्च दना जाए सर यम्ना नगर में जो गीता जन्ति का योजन किया जा रहा है कुरसियां खाली देखने को मिल रही है क्या कहना चाहिए इस बरेंगे बहुत बड़े दुर्भाग्ये की बात है कि जीला परशाशन द्वारा इतना अच्छा योजन इतना बड़ा कारेकरम किया गया था और मुझे ऐसा लगता है कि इसमें कहीं न कहीं परशाशन भी ये परचार परसार करने में सफल रहा है कि यहां पर इतना बड़ा योजन हो रहा है परशाशन के द्वारा यहां पर वीविन विभागों द्वारा स्टॉल्स लगाए गया है जिसमें MSME की तरफ से एक स्टॉल्स लगाया गया है कि कोई भी व्यक्ति अगर अपना रोजगार शुरू करना चाता है उसको सारी फैसिलिटीज यहां मिलेंगी इसके साथ हैफ़ेट के द्वारा यहां पर अच्छी विवस्ता की गई है क्रिशी विभाग द्वारा यहां पर एक स्टॉल लगाया गया है उद्यान विभाग द्वारा एक स्टॉल लगाया गया है कि जिसमें कोई भी व्यक्ति होटी कल्चर विभाग की स्कीम पराप करके अपना बिजनस शुरू कर सकता है ऐसे ही यहाँ पर पशु पालन विभाग द्वारा भी एक स्टार लगाया गया है कि जिसमें आप पशु जो लोग पशु पालन का काम करते हैं उनको किस प्रकार से सब्सीडिस मिल सकती है यह आयूश विभाग की तरफ से लगाया गया है जहां पर उनको इमिनिटी बूस्टर हर व्यक्ति को फ्री में दिया जा रहा है परशाशन के दुआरा यहां पर फ्री में चाहे पानी की अच्छी व्यवस्ता की गई है लेकिन बड़े अफसोस की बात है इतना अच्छा इंतजाम होने के बाद इतनी अच्छी साफ सपाई होने के बाद पर जो हमारे यहां पर कला निरित्य पेश किया लोगों ने इस प्रोग्राम को मिस किया और मैं परशाशन से दुबारा पील करूँगा कि जब आप इतना अच्छा प्रोग्राम रेंज करते हैं तो उसका ज्यादा से ज्यादा परचार परसाथ पहले कुछ दिनों से कर दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग ऐसे कारेकरम का लाब ले सकें मुझे लगता है कि इस समय जितना पैसा है यह हमारा पैसे का सदूपयोग नहीं हो पाया तो मेरी परशाशन से अपील है और आम जंता से पीला क्योंकि अखबार में हरो जा रहा है लेकिन अभी लोग या तो समय को नहीं मैनेज कर पाए हैं कि यह पांच बजे बंद हो रह है क्योंकि स्कूल के बच्चों को ज्यादा बुलाया गया है हमारे काउंटर पे कुछ लोग आए हैं लेकिन मैं सर अभी मुझे बड़ा दुख है कि जिस टंप में जिस एरिया में यह पोश एरिया है युम्ना नगर का और ऐसे लोगों को तो आना चाहिए था उनके लिए इतना सब कुछ किया गया था और फिर कहीं बार कहते हैं कि प्रशाशन कुछ नहीं करता है यह प्रशाशन ने बहुत अच्छा एक इनिशेटिव लिया लेकिन लोगों ने इसका फैदा नियुक्ता है